इस वीडियो रिकॉर्डिंग में मैं अथैया हूँ और डेयरी की क्लासेस में मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ। मैं ये बता रहा हूँ कि जानवरों को किसी vitamin की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये करीब करीब सब vitamin बना लेते हैं, इनमें वो जीवाणु होते हैं वो बनाते हैं और vitamin डी इन्हें सूर्य से मिल जाता है और vitamin a इन्हें हरी से मिल जाता है। तो मैं ये बता रहा हूँ, एक vitamin है जिसे vitamin H कहते हैं। देखिए इसमें ये vitamin H H है, ये vitamin H है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है दूध दे देने वाले जानवरों के लिए। अगर आपका एनिमल प्रेग्नेंट हो गया है तो आप इसे बीस एम जी पर डे दीजिए, ठीक है। और अगर वो दस एम जी पर डे, और ये बहुत से मिनरल मिक्सचर में भी मिला रहता है। इसको vitamin H भी कहते हैं, Biotin भी कहते हैं, इसको बी सेवन भी कहते हैं। तो इससे आप ज़्यादा भ्रमित मत होइए। ये जो है ये जो है काफ़ी काफ़ी मेडिसिन में मिला रहता है। तो ये ये हेल्प करता है मेटाबॉलिज्म में। मेटाबॉलिज्म मतलब ये फैट्स है और प्रोटीन से ग्लूकोज बनाता है और इसके साथ साथ ये जो है ये थन की संरचना को बढ़त देता है। मतलब थन की अंदर की जो सेल्स हैं वो क्यूटिकल की बनी होती हैं बहुत हार्ड, तो उनको मजबूत करता है। थन में मजबूती आ जाती है और उसमें खून वून निकलना बंद हो जाता है। तो इसकी डोज़ है वो बीस बीस एम जी पर डे है दूध देते जानवर है, दूध देते ही मान इसको देना शुरू कर दीजिए। देखिए यहाँ पे दिखा रहे हैं कि इसकी संरचना में काम करता है। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि ये खुर और सींग और इसमें भी काफ़ी काम करता है Biotin बायोटोन जो है, तो क्योंकि ये केराटिन को करता है तो थन थन के लिए ये ये दुग्ध उत्पादन जैसे ही पशु ज्ञामन हो दस एम जी पर पर डे दीजिए और जैसे ही वो ब्याजा बीस एम जी पर डे दीजिए। लोग ये पूछते हैं कब कितना देना है साहब, कब तक दें? अरे देते रहो, पहले दस एम जी दो और फिर जो है बीस एम जी का दो, देख लो। मतलब इसमें ये बायोटोन प्लस है, उसमें एक गोली में दस एम जी आता है, देख लीजिए अगर उसमें Biotin मिला हुआ है और बीस एम जी है तो आप उसको उसी हिसाब से दें। बीस एम जी इसकी डोज जो है वो ब्याए हुए पशु में जो दूध दे रहा है और थन के किसी भी विकार से आप बचाएंगे, लंगड़े होने से बचाएंगे और उसका खुर खुर और उसके सींग जो है ठीक रहेंगे। और अगर आपका पशु प्रेग्नेंट है तो आप अडर की हिफाजत के लिए, मतलब इस अडर में इन्फेक्शन ना हो, इसको दस एम जी पर डे दीजिए। कब कब कितने दिन देंगे आप? रोज़ दीजिए, ये तो मिनरल मिक्सचर में मिला रहता है, आप अपने मिनरल मिक्सचर चेक कर लीजिए। मैं इसमें सिर्फ यही बता रहा हूँ, विटामिन H, Biotin और बी सेवन ये एक ही चीज़ होते हैं और ये पशु अपने शरीर में नहीं बनाते, बारी बाकी सारे विटामिन जो हैं ये अपने शरीर में बना लेते हैं। बी ट्वेल्व है वो भी इससे बन जाता है, पर ये विटामिन H जो है ये Biotin ये नहीं बनता है। ये मीट, मांस, मछली, अंडा इसमें काफ़ी ज़्यादा होता है। वैसे ये शकरकंदी में थोड़ी मात्रा में पाया जाता है, केले में भी थोड़ी मात्रा में, पर वो मात्रा इतनी अधिक नहीं होती। इसके देने से आप डेयरी व्यवसाय में आपको लाभ होगा और आपको मैस्टाइटिस वेस्टाइटिस से बचे रहेंगे और पैर की लंगड़ाहट भी बच जाएगी। प्रेग्नेंट होते ही पशु को देना शुरू कर दीजिए और ड्राई होने पे दस एम जी और दूध देते हुए पशु को बीस M G per day per animal देना है।